EMF, electric potential और potential difference तीनों को लेकर के काफ़ी स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको एक कंफ्यूजन बिल्कुल ही दूर हो जाने वाले हैं और EMF, potential और potential difference तीनों के बारे में इस तरीके से आप समझ लेंगे कि आप पूरे जीवन में आप नहीं भूलेंगे इसके बारे में कि आखिर EMF क्या होता है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं EMF की। EMF क्या होती है? EMF actually इनका फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो electromotive force होते हैं। इसका मतलब आप ये समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल का वह एक्टिविटी होता है जो इलेक्ट्रॉन को मोटिवेट कर सके, मतलब कि इलेक्ट्रॉन को मोटिवेट करने वाला फोर्स electromotive force कहलाती है, EMF कहलाती है। ये क्या करती है? इलेक्ट्रॉन को प्रेशर कर देती है, इलेक्ट्रॉन को फोर्स प्रोवाइड करती है और वह फोर्स प्रोवाइड जो होती है वह EMF कहलाती है। EMF का जो सोर्सेज होते हैं वो जनरेटर होते हैं, बैटरी होते हैं। कोई भी जनरेटर से अगर हम करंट को जनरेट कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं और उस जनरेट करने के बाद वोल्टमीटर को लगा करके अगर मेजर करें तो वहाँ पे अपन हम EMF को मेजर कर रहे होते हैं। या किसी बैटरी में अगर आप वोल्टमीटर लगा के उसके वोल्टेज को मेजर करेंगे तो वहाँ पे EMF आप मेजर कर रहे होंगे। जबकि अगर हम बात करें potential की, तो potential क्या होती है, तो इसको लेकर के भी काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, खास करके potential और potential difference को लेकर के, जिसके बारे में भी आपको पूरी तरह से आज हम आपको क्लियर करने वाले हैं। और फिर तीनों के बीच क्या समानता है और क्या डिफरेंसेज है, ये चीज़ें भी हम बात करने वाले हैं। तो लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो कर ही दीजिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कर दीजिएगा इस चैनल को, ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लें अब हम potential क्या होती है। नाम से ही पता चल रहा है पोटेंसी, किसी की कोई एनर्जी, मतलब ऐसी एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन को फोर्स प्रोवाइड करे वह potential कहलाती है। अब आप कहेंगे कि सेम बात आपने EMF में भी कहा और potential में भी कह रहे हैं, तो दोनों सेम चीज होती है। 95% केस में सिर्फ 5% की डिफरेंसेज होते हैं। अगर हम बात करें कोई इलेक्ट्रॉन को फोर्स अगर मिल रहा है, जो फोर्स, उस फोर्स को क्या कहेंगे? potential. और EMF का अगर हम बात करें यूनिट का, तो उसका यूनिट भी वोल्ट होता है, potential का यूनिट भी वोल्ट होता है और potential difference का भी यूनिट वोल्ट होता है। अगर हम बात करें potential difference की, तो potential difference वह डिफरेंस होता है कोई भी दो पॉइंट के बीच का डिफरेंस को अपन potential difference कहेंगे। दो पॉइंट के बीच के इलेक्ट्रिक potential के बीच का डिफरेंस जो होता है वो potential difference कहलाता है। यानी कि कोई बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल दोनों टर्मिनल के बीच के जो डिफरेंसेज होंगे वो potential difference कहलाते हैं। अगर एसी के केस में बात करें, न्यूट्रल और फेस दोनों के बीच में जो डिफरेंस होंगे वो potential difference कहलाते हैं। और उसको अगर हम मेजर करेंगे तो वोल्टेज में ही मेजर करते हैं, उसका यूनिट वोल्ट होता है। अगर हम बात करें तीनों के बीच क्या समानताएं हैं, तो 95% केस में तीनों सेम चीज होते हैं और तीनों के यूनिट वोल्ट ही होते हैं। अब डिफरेंस क्या होते हैं, EMF आप कब मेजर करेंगे और potential difference कब मेजर करेंगे, कैसे करेंगे, सब कुछ हम बताएंगे इस वीडियो में। देखिए, किसी भी ओपन सर्किट में अगर आप वोल्टमीटर लगा करके वोल्टेज अगर मेजर आप करेंगे तो वहां पे आप क्या मेजर करेंगे, EMF। लेकिन जो क्लोज सर्किट है, कोई क्लोज सर्किट है उसमें अगर आप वोल्टमीटर लगा करके वोल्टेज को मेजर करेंगे तो उस केस में आप potential difference को मेजर कर रहे होंगे। जबकि आप लोगों को ये चीज़ कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर होना चाहिए कि कभी भी potential difference कम होता है EMF से, EMF हमेशा ज़्यादा होता है और potential difference उससे कम होता है। यानी कि आप लोग ये समझ सकते हैं कि कोई भी बैटरी है उसमें अगर कोई लोड लगाए हुए हैं, कोई एलईडी अगर कनेक्ट किए हुए हैं और उस केस में अगर आप वोल्टेज मेजर करेंगे वो बैटरी का, तो बैटरी में उस टाइम हो सकता है कि 11, 10 कुछ भी वोल्ट आपको दिखाए और उस टाइम अगर आप मेजर करेंगे वोल्टेज, जो आप वोल्टेज आपको मिलेगा वोल्टमीटर में वो potential difference होगा। जबकि उसी बैटरी में अगर एलईडी या कोई भी इक्विपमेंट नहीं कनेक्ट करते हैं और डायरेक्टली पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से आप वोल्टमीटर को कनेक्ट करते हैं, कोई भी इक्विपमेंट कनेक्ट नहीं करते हैं, तो उस केस में अगर आप वोल्टेज मेजर करेंगे तो वहाँ पे आप EMF major कर रहे होंगे। मतलब सिंपल है, कोई भी ओपन सर्किट में अगर आप वोल्टेज को मेजर कर रहे हैं तो EMF major कर रहे हैं, क्लोज सर्किट में वोल्टेज मेजर कर रहे हैं तो आप potential difference को मेजर कर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हुआ होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।